नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24, आपके साथ मैं हूं वर्षा सिंह। बुलडोजर एक्शन पर सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को जमकर फटकार लगाई है। जी हां, अब बिना परमिशन के जुर्म साबित हो जाने के बाद भी कोई किसी की इमारत को गिरा नहीं सकता। क्या है पूरा मामला, आप इस वीडियो में बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताते हैं। शीर्ष न्यायालय में बुलडोजर न्याय के खिलाफ याचिका दाखिल हुई थी, जिसमें कहा गया था कि बदले की कार्रवाई के तहत पर बगैर नोटिस के घर गिराए जा रहे हैं। मध्य प्रदेश के मोहम्मद हुसैन और राजस्थान के राशिद खान की तरफ से याचिका दाखिल की गई थी। इस पर जस्टिस बी आर गवई और जस्टिस के वी विश्वनाथ की बेंच सुनवाई कर रही थी। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार अदालत ने कहा है कि कोई भी आरोपी है सिर्फ इसलिए एक घर को कैसे गिराया जा सकता है, अगर वह दोषी है तो इसे नहीं गिराया जा सकता है। अदालत इस मामले पर अगले सोमवार को आगे की सुनवाई करेगी। सोमवार को कोर्ट ने इस बात पर जोर दिया है कि वो सड़कों या अन्य सार्वजनिक जगहों पर अवैध निर्माणों का समर्थन नहीं करते हैं, लेकिन संपत्ति को गिराए जाने की प्रक्रिया कानून के हिसाब से होनी चाहिए। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कोर्ट को बताया है कि किसी भी संपत्ति को सिर्फ इसलिए नहीं ढाया जा सकता क्योंकि वह किसी आपराधिक केस में शामिल या दोषी से जुड़ा हुआ है। उन्होंने कहा कि ऐसा तभी होता है जब ढांचा गैर कानूनी हो। इस पर जस्टिस गवई ने कहा है कि तो आप इस पर स्वीकार कर रहे हैं, फिर हम इसके आधार पर दिशा निर्देश जारी करेंगे। किसी के आरोपी होने पर भी उसकी संपत्ति कैसे गिराई जा सकती है। आपको बता दें कि उदयपुर के रहने वाले 60 वर्षीय खान की तरफ से दाखिल याचिका में कहा गया था कि उनका घर जिला प्रशासन ने 17 अगस्त 2024 को गिरा दिया था। यह सब उदयपुर में भड़की सांप्रदायिक हिंसा के बाद हुआ था, जिसमें कई वाहनों को आग लगा दी गई थी और निषेधाज्ञा लागू होने के बाद बाजार बंद करा दिए गए थे। ये घटना एक मुस्लिम छात्र के तौर पर हिंदू सहपाठी को चाकू मारने के बाद हुई थी। बहरहाल अब देखना ये होगा कि सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद सरकार इस पर कितना अमल करती है। ऐसे ही ताज़ा तरीन खबरों के लिए आप बने रहिए ek news 24 के साथ।